iOS 18 तो आपने इंस्टॉल कर दिया, लेकिन कुछ ऐसी सेटिंग्स है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो आपको तुरंत के तुरंत चेंज कर लेनी चाहिए। एक बार आप iOS 18 यूज़ करना शुरू कर देते हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन आपको सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो सबसे पहली सेटिंग के लिए आपको हम सेटिंग में आएंगे, यहाँ पे हम आएंगे वाईफाई में, एंड जिस भी वाईफाई से आप कनेक्टेड हो उसके बाजू में आपको जो आई बटन दिख रहा है इस पे आपको टैप कर लेना है। अब यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है प्राइवेट वाईफाई एड्रेस, जिसके ऊपर आप जैसे टैप करोगे आपके पास तीन ऑप्शन आ जाएंगे, ऑफ, फिक्स या रोटेटिंग। अब तीनों का डिफरेंस सबसे पहले मैं समझा देता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ क्या आपको कब यूज़ करना चाहिए। तो अगर आपने ऑफ सिलेक्ट करके रखा होगा तो हर कोई आपको देख पाएगा उस वाईफाई नेटवर्क पे, तो हर किसी को पता चल सकता है कि आप कौन हो। लेकिन अगर आप रोटेटिंग पे आते हो तो रोटेटिंग में ये होता है कि एवरी सिंगल टाइम जब भी सेम वाईफाई से आप कनेक्ट करोगे, एवरी टाइम ऐसे लगेगा कि एक नया फोन कनेक्ट कर दिया गया उस वाईफाई से। तो जब भी आप कोई पब्लिक नेटवर्क पे हो तो आपको रोटेटिंग सेलेक्ट कर लेना चाहिए। तो उसे हो गया कि नेक्स्ट टाइम जब भी आप वापस उस नेटवर्क से आप कनेक्ट हो गए तो उस वाईफाई को पता नहीं चलेगा कि सेम डिवाइस वापस आया है, क्योंकि इस बार उस वाईफाई को ये पता लगेगा कि एक नया डिवाइस कनेक्ट किया गया है। लेकिन जब आप घर पे यूज़ कर रहे हो, आपका ट्रस्टेड वाईफाई यूज़ कर रहे हो, तब आप फिक्स्ड पे सेट करके रखिए, क्योंकि हमारे घर पे जो राउटर्स है उनमें कोई लिमिटेशंस होते हैं कि इतने डिवाइसेस ही कनेक्ट हो सकते हैं। एंड ऐसे में अगर उस वाईफाई राउटर के ये लगेगा कि ये डिवाइस नया है तो नंबर ऑफ डिवाइसेस जो कनेक्ट होते हैं उस राउटर से वो कम होते जाएंगे। इसलिए घर पे जब आप हो तो फिक्स्ड यूज़ करिए, कोई पब्लिक नेटवर्क पे हो तो रोटेटिंग यूज़ करिए। एंड ऑफ में रिकमेंड करूंगा आपको नहीं यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट सेटिंग जो आपको चेंज करनी है उसके लिए सेटिंग्स में आएंगे, ऑल the way नीचे यहाँ पे आपको आना है ऐप्स में, एंड उसके बाद आपको आना है सफारी में। तो यहाँ पे आपको सफारी देखने को मिल रहा है एंड यहाँ पे आपको कुछ चेंजेस करने हैं। तो इसके लिए आपको नीचे ड्रैग करना है, आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ पे लिखा होगा Privacy एंड Security. अब सबसे पहले यहाँ पे आपको हाईलाइट्स का जो ऑप्शन दिख रहा है इसको ऑन कर देना है। Next prevent cross site tracking को भी आपको ऑन कर देना है, जो आपकी Privacy एंड Security के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Require face ID to unlock private browsing, इसको भी आपको ऑन करके रखना चाहिए। तो जब भी आप कोई भी प्राइवेट ब्राउजिंग करोगे तो सबसे पहले आपके फेस आईडी के थ्रू ऑथेंटिकेट होगा। And of course lastly fraudulent website warning, इसको भी आपको टर्न ऑन कर देना है। ये सारी चीज़ें आपकी Privacy एंड Security के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट सेटिंग के लिए अगेन सेटिंग्स के अंदर ऐप्स में आएंगे एंड इस बार हम आएंगे पासवर्ड्स में। तो यहाँ पे पासवर्ड पे आप जैसे टैप करोगे, अब हम सबको पता है कि पासवर्ड का एक नया ऐप आ चुका है iOS 18 में। That is कहने के मतलब अब आपको सारे पासवर्ड सेटिंग्स में नहीं बल्कि अलग से एक ऐप में देखने को मिलते हैं, लेकिन उस ऐप की सेटिंग्स आप यहाँ पे आके चेंज कर सकते हो। तो थोड़ा सा नीचे ड्रैग करेंगे, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज डिटेक्ट कॉम्प्रोमाइज पासवर्ड्स, इसको आपको ऑन करके रखना है। तो अगर आपको कोई भी पासवर्ड कॉम्प्रोमाइज हो चुका होगा तो वो डिटेक्ट करेगा एंड आपको बताएगा, एंड उस चीज़ के लिए आपको इस ऑप्शन को ऑन करके रखना है।
सजेस्ट स्ट्रॉन्ग पासवर्ड्स, ये भी आप ऑन करके रख सकते हो। तो जब भी आप कोई भी पासवर्ड डाल रहे हो तो ऑटोमेटिकली कोई स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको रिकमेंड करेगा Apple. And of course last जो ऑप्शन आपको चेंज करना है that is allow automatic passkey upgrades, इसको भी आपको ऑन करके रखना है। तो इसे हो गया कि जो वेबसाइट्स एंड ऐप्स है वो ऑटोमेटिकली अपग्रेड हो जाएंगे टू यूज पास कीज जब भी अवेलेबल होंगे तब। नेक्स्ट सेटिंग के लिए अगेन सेटिंग में आएंगे एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है सर्च का। अब सर्च के अंदर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इम्प्रूव सर्च, इसको आपको ऑफ करके रखना है। अब क्यों ऑफ करके रखना है? क्योंकि जो भी सर्च अपने फ़ोन में करते हो, वेदर स्पॉटलाइट में करते हो, सफारी में करते हो, ये सारी सर्च की हिस्ट्रीज एप्पल स्टोर करके रखता है। तो अगर आप चाहते हो कि एप्पल आपके सर्चेज स्टोर करके ना रखे तो फिर आपको ये ऑप्शन को ऑफ करके रखना पड़ेगा। नेक्स्ट सेटिंग के लिए अगेन ऑल द वे नीचे आएंगे, ऐप्स में आएंगे एंड इस बार हम आएंगे मैसेजेस में। तो यहाँ पे आपको मैसेजेस का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे ड्रैग करेंगे एंड आपको ऑप्शन मिल जाएगा नोटिफाई मी मेंशंस के लिए। तो ये आपको ऑन रखना है। इसे हो गया कि सपोज फॉर एग्जांपल आपने किसी चैट या फिर किसी ग्रुप को म्यूट करके रखा है, अब ऐसे में कोई पर्सन आपको स्पेसिफिकली टैग करता है, आपका नाम लिख के आपको टैग करता है, तो इन that case आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बाकी के जो भी कन्वर्सेशंस होंगे वो म्यूट ही रहेंगे। अब ये वाली सेटिंग एंड कुछ और सेटिंग्स भी है जो ऑलरेडी iOS 18 के पहले अवेलेबल थी, लेकिन मेरे को लगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने उनको कवर किया इस वाले वीडियो में। आइए अब तीन एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स मैं आपको बता देता हूँ जो अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम आएंगे एक्सेसिबिलिटी में, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे ड्रैग करेंगे, हम आएंगे मोशन के अंदर एंड यहाँ पे शो व्हीकल मोशन क्यूज को आप ऑटोमेटिक भी रख सकते हो या फिर ऑन भी कर सकते हो। अब इससे होगा ये कि अगर आपको मोशन सिकनेस है तो उसमें आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी। कैसे हेल्प मिलेगी आइए मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले इसको मैं ऑटोमेटिक कर देता हूँ सो that जब भी आप मूविंग कार में होंगे तभी ये चीज़ एक्टिवेट होगा। यहाँ पे आते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जब मैं ड्राइव कर रहा था एंड उस टाइम पे मेरा आईफोन जब मैं एक्सेस कर रहा था एंड जब भी मैं टर्न कर रहा था, ब्रेक कर रहा था या फिर एक्सेलरेट कर रहा था, उस हिसाब से ये डॉट्स मूव हो रहे थे। तो ये डॉट्स मूव का मतलब इतना ही है कि अगर आपको कोई मोशन सिकनेस है तो वो आप अवॉइड कर सकते हो इस वाले फंक्शन को एक्टिवेट करके। चलिए एक स्टेप वापस आते हैं, अभी भी हम एक्सेसिबिलिटी के अंदर ही है एंड थोड़ा सा नीचे ड्रैग करेंगे, हमको सर्च करना है सीरी का ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको सीरी मिल जा रहा है। इसके अंदर आने के बाद आपको काफी नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा रिक्वायर सीरी फॉर इंटरप्शंस। अब इस ऑप्शन को ऑन करने से क्या होगा, तो फॉर एग्जांपल मैंने सीरी को कोई भी कमांड यहाँ पे बोला है, what is the date today, hey Siri, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने किसको कमांड दिया एंड बीच में ही मैंने इसको टोक दिया। That is बीच में ही मेरे को लगा कि जो क्वेश्चन मैंने पूछा तो वो सही नहीं था, मेरे को इसको चेंज करना था। तो बिफोर सीरी इसका आंसर दे पाए उसके बीच में इसको टोक सकता हूँ एंड उस टोकने के लिए मेरे को ये वाले ऑप्शन को ऑन करके रखना पड़ेगा। ऑफकोर्स नीचे आके यहाँ पे आप कॉल हैंगअप को भी ऑन कर सकते हो।
जिससे ये होगा अगर आप कोई कॉल पे हो तो आप सीरी के थ्रू आपके कॉल्स को हैंग अप कर सकते हो। अब ये फीचर पहले भी था इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक स्टेप यहाँ पे वापस आते हैं, अगेन हम एक्सेसिबिलिटी में आते हैं एंड यहाँ पे बात कर लेते हैं वोकल शॉर्टकट्स के बारे में। अगेन बहुत ही काम का फीचर है, यहाँ पे आप कोई भी एक्शन सेट कर सकते हो। कंटिन्यू पे यहाँ पे टैप करेंगे, फॉर एग्जाम्पल मैं कॉल पे टैप करता हूँ एंड यहाँ पे मैं कोई भी फ्रेज डाल सकता हूँ। तो सिर्फ फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोन लगा एंड यहाँ पे गो पे टैप कर दें एंड यहाँ पे मेरे को वो फ्रेज बोलना है तीन बार, फोन लगा, फोन लगा, फोन लगा एंड एक्शन क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे कंटिन्यू पे टैप करेंगे एंड आइए ट्राई करके देख लेते हैं, फोन लगा एंड आप देख सकते हो कॉल प्लेस कर दिया। तो इस तरीके से आपके हिसाब से आपको जो शॉर्टकट सेट करना है वोकल शॉर्टकट, वो आप यहाँ पे आके सेट कर सकते हो। वैसे आपकी क्रिएटिविटी क्या है कमेंट करके ज़रूर बताना, आपने कौन से नए वोकल शॉर्टकट्स क्रिएट किए जो टोटली अद्भुत एंड अनोखे हैं, कमेंट करके बताना सो that सबको पता चले। चलो एक्सेसिबिलिटी यहाँ पे खत्म हो चुका है, वापस आते हैं मेन स्क्रीन में, that is settings में। अब आते हैं जनरल के अंदर एंड यहाँ पे थोड़ा सा नीचे ड्रैग करेंगे, आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऑटो फिल एंड पासवर्ड्स। यहाँ पे टैप करने के बाद अब आपको ये दो ऑप्शन मिलते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया पासवर्ड्स का ऐप अब अलग हो चुका है, दैट is एक अलग ऐप है जिसमें आपको सारे पासवर्ड सेव होके मिलते हैं। तो अब आपको ऑटो फिल फ्रॉम पासवर्ड्स को ऑन करके रखना चाहिए। अगर आप आईक्लाउड के थ्रू जो पासवर्ड आपने सेव किए उन पासवर्ड्स को यूज़ करना चाहते हो तो। नेक्स्ट अगेन वापस चलते हैं एंड इस बार चलते हैं Camera में। अब Camera में थोड़ा सा नीचे ड्रैग करेंगे एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्रायोरिटाइज फास्टर शूटिंग। अब कितनी बार ये होता है कि आप कोई भी गेम देख रहे हो, कोई भी स्पोर्ट्स देख रहे हो एंड आप मल्टीपल पिक्चर्स ले रहे हो, क्योंकि ऑफकोर्स आपको स्पेशल मोमेंट्स मिस नहीं करने हैं। तो आप जब multiple pictures back to back click करते होते हैं तब ये होता है कि उन पिक्चर्स की क्वालिटी ड्रॉप हो जाती है। अब ऐसे में अगर आप चाहते हो कि आपकी जो क्वालिटी वो ड्रॉप नहीं होनी चाहिए, ऑफकोर्स आप आईफोन के थ्रू पिक्चर क्लिक करो तो आप ऑफकोर्स यही चाहोगे कि आपको बेस्ट क्वालिटी पिक्चर मिले, तो इन दैट केस आपको इस वाले ऑप्शन को ऑफ करके रखना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं बैटरी के ऑप्शन में एंड यहाँ पे चलते हैं चार्जिंग में। अब ये जो फीचर है स्पेसिफिकली आईफोन 16 एंड आईफोन 16 सीरीज के लिए ही है, जिसमें आप चार्ज लिमिट सेट कर सकते हो। तो अगर आप चाहते हो कि आपका आईफोन 85% के ऊपर चार्ज नहीं होना चाहिए या फिर 90% के ऊपर चार्ज नहीं होना चाहिए, तो इस तरीके से आप सिलेक्शन कर सकते हो। 80% तो ऑफकोर्स पहले भी था, लेकिन अभी आप 90%, 95 या फिर 100% सेट कर सकते हो। इन माई केस तो मैं ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग ही यूज़ करने वाला हूँ। अब नेक्स्ट आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक म्यूजिक बैकग्राउंड में प्ले हो रही है। अब ऐसे में अगर मैं यहाँ पे Camera ओपन करता हूँ, वीडियोस में आता हूँ एंड जब भी वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू करता हूँ तो बैकग्राउंड में जो म्यूजिक बज रही है वो भी इसमें रिकॉर्ड होगी। अब वो रिकॉर्ड करने के लिए आपको एक सेटिंग को यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। उसके लिए हम आएंगे सेटिंग्स में, यहाँ पे आएंगे Camera में, उसके बाद हम टैप करेंगे रिकॉर्ड साउंड एंड यहाँ पे आके अलाउ ऑडियो प्लेबैक को आपको ऑन करके रखना है। एंड आखिरी सेटिंग के लिए सेटिंग्स के अंदर जहाँ पे आपका नाम लिखा हो वहाँ पे आपको टैप करना है। नेक्स्ट आपको टैप करना है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे आपको टैप करना है कम्युनिकेशन प्रेफरेंसेस एंड यहाँ पे आपको इन दोनों ही ऑप्शंस को ऑफ करके रखना है। अब ये ऑफ इसलिए आपको करना है that is अगर आपको कोई अनवांटेड ईमेल्स नहीं चाहिए एप्पल की तरफ से तो फिर आपको ये दोनों ऑप्शंस को ऑफ करके रखना चाहिए। तो that's it, अब आप कंप्लीटली तैयार हो iOS 18 यूज करने के लिए। लेकिन अगर आपको और भी ज़्यादा सेटिंग्स जानने हैं जो आपको चेंज करने चाहिए तो मैं उस वीडियो की भी लिंक यहाँ पे दे के रखूंगा। अब उस वीडियो में जो भी पॉइंट्स मैंने आपको बताए वो इस वीडियो में कवर इसलिए नहीं किए क्योंकि अननेसेसरीली मैं आपको बोर नहीं करना चाहता हूँ। लेकिन जो लोग नए हैं इस चैनल पे उनके लिए स्पेसिफिकली मैं लिंक दे के रख रहा हूँ। यहाँ तक कि Privacy एंड Security के बारे में मैंने इस वीडियो में कुछ भी कवर नहीं किया है क्योंकि पिछले वीडियोस में कवर कर चुका हूँ एंड वो रिपीट नहीं करना चाह रहा हूँ, अननेसेसरीली आप बोर हो जाओगे। लेकिन अगर आपको वो भी जानना है तो सिंपली लिंक पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आप सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।